Lord of the Rings, the Rings of Power. जी हाँ, ये शो Amazon prime की, Amazon prime की नहीं, इनफैक्ट दुनिया की सबसे बड़ी शो है, क्योंकि इसमें Amazon ने अंधा पैसा लगाया है, कर पैसा लगाया है, बहाया है, आग लगाया है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये शो कैसा है। ये शो आपको विजुअली तो बहुत ही अच्छी ट्रीट करता है, विजुअली आपको देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा, लेकिन जो शो की कहानी है, जिस तरह से ये शो को आगे बढ़ाया गया है, दोस्तों मैं सच कहता हूँ, ये सिर्फ एक कचड़ा है, कचड़े के अलावा कुछ नहीं है। और जो कास्टिंग है, कास्टिंग तक तो ठीक है, लेकिन जो एक्टिंग की है ना सबने, मैं आपको सच बताता हूँ कि आप अपना स्क्रीन तोड़ लोगे। मतलब इत, यार इतनी महंगी शो, आपने पैसा लगाया, आपने इतना बजट लगाया, आप विजुअली इतना अच्छा बना रहे हो। अगर विजुअली सिर्फ अच्छा बनाना है तो सिर्फ आप एक फोर के रेजोल्यूशन का एक वीडियो लॉन्च कर दो। आप क्यों इतनी महंगी सीरीज़ के ऊपर पैसा फूंक रहे हो? देखिए, मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने बहुत आशा से ये सीरीज़ देखना शुरू किया था और मैंने सोचा था कि ये शो बहुत ही अच्छा होगा, बहुत ही ज़बरदस्त होगा, क्योंकि इसमें मिडिल अर्थ की कहानी दिखाई गई है। रिंग के पीछे कैसे साउरॉन नाम का एक शैतान जादूगर पड़ा है, और लेकिन इसमें आपने साउरॉन को भी जोकर दिखा दिया। साउरॉन लॉर्ड ऑफ द रिंग्स का सबसे बड़ा विलन है और आपने साउरॉन को भी इसमें जोकर दिखा दिया, जो जाता है मार खाकर वापस आ जाता है। साउरॉन कभी जाता है, कभी रूप बदलना पड़ता है उसे दूसरे से छुपने के लिए। अगर आप मिडिल अर्थ के इतने बड़े विलन को, लॉर्ड ऑफ द रिंग्स के इतने बड़े विलन को आप इस तरह दिखाएंगे तो मुझे नहीं लगता कि इस ये कोई पावरफुल सीरीज़।
साउरॉन खुद को मध्य धरती का राजा मानता है। वो इस जमीन पर सिर्फ राज नहीं करना चाहता, बल्कि प्रजा की इच्छाओं को भी अपने वश में करना चाहता है। और उसे कामयाब होने के लिए सेना नहीं,
नहीं,
अंगूठियां चाहिए।
पूरी सीरीज़ में सिर्फ यही दिखाया गया है कि लोग साउरॉन को खोज रहे हैं, कभी कोई रिंग को खोज रहा है, कभी कोई साउरॉन को खोज रहा है, कभी कोई एक दूसरे को खोज रहा है, कभी कोई किसी राक्षस को खोज रहा है। मुझे तो ये समझ में नहीं आया दोस्तों कि मतलब चल क्या रहा है।
इंसान कौन है?
वो कोई इंसान नहीं है। उसने मुझे धोखा दिया। वो सौरॉन है।
मैं तुम्हें किस नाम से पुकारूं?
वरदान का देवता।
घोड़े पे जा रहा है, कोई टमटम पे जा रहा है, मतलब पूरे एपिसोड सब जा ही रहे हैं, कभी जा रहे हैं कभी बैठ रहे हैं, और अचानक से कोई धमाका हो जाता है, फिर सब नीचे गिर जाते हैं, फिर कहते हैं कोई नहीं कोई नहीं ठीक है चलो हम संभाल लेंगे। और ऐसा करते करते पता नहीं क्या अकड़म बकड़म दिखाते रहते हैं दोस्तों। मतलब सीज़न टू आ चुका है, सीज़न टू के हम मिड सीज़न एपिसोड्स में हैं और अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं दिखाया गया है जिसमें कि ये सीरीज़ आपको बांध कर रखे। मतलब इतनी वाहियात सीरीज़, वो भी लॉर्ड ऑफ द रिंग्स। आप कम से कम इस फ्रेंचाइजी के बारे में तो सोचते हैं जिसे ग्यारह बारह ऑस्कर्स मिल चुके हैं और तीनों फिल्में ही बहुत अच्छी थी लॉर्ड ऑफ द रिंग्स की। हालांकि इसमें मिडिल अर्थ की कहानी दिखाई गई है, लेकिन आपने बुक से जब अडेप्ट किया है, इतने बड़े बड़े राइटर्स लिया आपने, इतने बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स, इतने बड़े बड़े डायरेक्टर्स, लेकिन आपने शो का बिल्कुल कचरा कर दिया। और बिल्कुल मैं कहूँगा आपको कि इस शो को ना ही देखें तो अच्छा है। आप मूवीज़ देख लें इसकी, इसकी मूवीज़ काफ़ी अच्छी हैं जिन्हें ग्यारह ग्यारह ऑस्कर्स मिले थे, तो मूवीज़ तो काफ़ी अच्छी हैं। मुझे नहीं लगता इस शो को इनफैक्ट विजुअल के विजुअल्स के लिए भी कोई एमी अवार्ड देगा, क्योंकि इससे बढ़िया बढ़िया शोज़ तो अब एप्पल टीवी प्लस बनाया जा रहा है दोस्तों, जिसमें काफ़ी पैसा भी लगा रहे हैं तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी भी दे रहे हैं। बहुत ही बेकार शो है दोस्तों। मैं इस शो को दस में से तीन चार ही दूंगा। वैसे भी आईएमडीबी पर इसे छः ही नंबर मिले हैं दस में से, मैं तो वो भी नहीं दूंगा, मैं तो तीन चार दूंगा। और बहुत ही घटिया तरह से एग्जीक्यूट किया गया इस शो को। और विजुअली अगर देखें तो बहुत अच्छी है। विजुअली अगर आप देखना चाहते हैं बड़ी सी स्क्रीन पर तो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी देखने में, लेकिन इसमें ना तो कोई स्टोरी है, ना तो कोई थ्रिल है, ना तो कोई वॉर सीक्वेंसेस है, ऐसा कुछ भी नहीं दिखाया गया है, तो बिल्कुल मज़ा नहीं आने वाला है आपको। शो को बिल्कुल स्किप कीजिए। अगले रिव्यू तक के लिए मेरा गुड बाय। और अभी तक मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाएं। Thank you.